तो पिवट टेबल खत्म हो चुका है हमारा। तो पिवट टेबल में स्लाइसर से बाकी चीज़ें खत्म करने के बाद हमें ज़रूरत है पिवट टेबल की प्रोडक्टिविटी की, कि आखिर पिवट टेबल से हम क्या क्या बना सकते हैं। क्या जस्ट समरी वगैरह बनाना है या कुछ और भी मज़ेदार चीज़ बना सकते हैं। देखिए, आप Excel का कुछ भी चीज़ें सीखते हैं, सीखने के बाद आपको उसकी जो प्रोडक्टिविटीज है, मतलब कि उसकी जो आपको आउटपुट्स है, वो ऐसा नहीं है कि पिवट के तौर में देनी है। जैसे मैं किसी आपका बॉस थोड़ी बोलेगा कि आ, किसान भाई मुझे इस पर पिवट लगा के बता दे, या इसमें पिवट में कैलकुलेशन कर दे, या इस पर स्लाइसर लगा दे, ऐसा कुछ नहीं बोलेगा। वो आपको बोलेगा कि मुझे कंपेयरिंग रिपोर्ट चाहिए, या मुझे बोलेगा कि मुझे salary report, sales sales comparing report चाहिए, मुझे आ, सेल्स का क्रैप रेट चाहिए, ऐसा कुछ बोलेगा जो कि उसकी ज़रूरत है।
सर एक बार परमिशन देना।
अब उसको बनाना है तो पहले हम data को समझते हैं। तो बेसिकली एक सेल्स का data है, ठीक है। ये हमारा मंथली कई सारे कई ईयर का सेल्स का data है, जिसमें आप देख सकते हैं मंथ, ईयर कि किस साल को किस महीना, प्रोडक्ट, कौन सा प्रोडक्ट, कितनी क्वांटिटी में, कितनी रेट्स में और कितने रेट कितने रेट्स में बिके हैं, और अभी जब बिका था तो इसके बाद स्टॉक कितना स्टॉक है, कितना रिटर्न हुए।
सर एक बार वो रिकॉर्डिंग की परमिशन देना है।
मतलब कि मान लीजिए कि चार सौ यहाँ पे सात पीस बिका है तो उस दिन इसका रिटर्न उस महीने में एक सौ बीस रिटर्न हुए।
रोजी रिकॉर्डिंग ऑन है, आप कर सकते हैं।
I don't know but मेरे इसमें ये एरर दे रहा है कुछ।
हाँ, अभी कीजिए, रिकॉर्ड हो जाएगा।
प्लीज आस्क the host.
इसके बाद एक कौन से स्टोर से मिली है और इस स्टोर की लिमिट कितनी है। ओके,
ठीक है।
अब चलिए, अब इसके ऊपर हम डैशबोर्ड बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले दिमाग में आता है कि किस तरह का डैशबोर्ड बनाएं हम, क्योंकि आ, कोई आर्टिस्ट भी कोई पेंटिंग बनाता है तो कुछ ना कुछ इमेजिन करता है। इमेजिन करने के लिए कुछ ना कुछ चीज़ें देखता है, जैसे पहाड़ों पे जाके पहाड़ देखता है, नेचर को देखता है, या मार्केट में जाके मार, मार्केट्स में कुछ ऐसा चीज़ देखता है जो दिमाग में उसको इमेजिनरी क्रिएट करता है और फिर उसको यूज करता है, राइट। कोई आदमी अगर घर में पूरी ज़िंदगी बंद है, उसको कुछ बनाने के लिए बोले तो कोई कोई चीज़ वो शायद ही बना पाएगा, क्योंकि उसने कुछ देखा ही नहीं है तो क्या बनाएगा, क्या सर।
जी।
सेम उसी तरह से आपको अगर चाहिए कि चीज़ें क्या करूं क्या ना करूं, तो आपको ज़रूरत है कुछ चीज़ें देखने की।
हम्म, बिल्कुल।
तो कहाँ देखेंगे? तो आज के डेट में पॉपुलर है क्या? गूगल। तो गूगल पे मैं गया, डैशबोर्ड सर्च किया। डैशबोर्ड सर्च करने के बाद इसके इमेज सेक्शन में जाइए, यहाँ डैशबोर्ड के बहुत सारे इमेजेस मिलेंगे। अब आप देखिए कौन सी कौन सा डैशबोर्ड आपकी रिक्वायरमेंट को पे आ रहा है, कैसा सिमिलर बनाना चाहते हैं, उस डैशबोर्ड को चूज कीजिए और बनाइए।
हम्म हम्म,
जैसे कि मैंने पहले से ही चूज कर रखा है इस डैशबोर्ड कि मुझे इस तरह का डैशबोर्ड बनाना, ठीक है।
सही।
यहाँ मैं स्लाइसेस डालूंगा और यहाँ पे मैं अपने चीजें डालूंगा। क्लियर है?
जी।
तो चलिए हम इस तरह के डैशबोर्ड्स बनाते हैं अपने data पे। तो जब भी data बनाइएगा तो एक होगा आपका सपोर्ट, क्योंकि आप डैशबोर्ड वाले शीट पे पिवट लगाएंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी ना। जैसे जो भी पिवट्स लगेगा वो डैशबोर्ड वाले शीट पे लगेगा, सपोर्ट वाले शीट पे, और डैशबोर्ड पे नॉर्मली डैशबोर्ड होगा। तो सबसे पहले हम डैशबोर्ड जब बना रहे हैं तो हम स्ट्रक्चर तैयार करेंगे, मतलब कि बैकग्राउंड तैयार, ठीक है। तो हम पूरी की पूरी बैकग्राउंड को सेलेक्ट करते हैं, एक एरिया ले लेते हैं जितना दूर में हमने हम हमको दिखाना है अपने पिवट को। एक ज़्यादा ही एरिया ले लीजिएगा क्योंकि बाद में कलर करना मुश्किल होता है। हाँ, बाद में कलर हटाया जा सकता है, तो एक एरिया ले लीजिए लंबा चौड़ा। अब ऐसे ही पूरी सीट ही कलर कर दीजिएगा, फिर हैंग हो जाएगा आपका पीसी। और इस पर हमने बैकग्राउंड में हमने रख लिया ए वाली कलर, ए वाली कलर तो रखा लेकिन ए सही आएगा, ठीक है। और ये जो हमारा स्लाइसर का एरिया है, क्योंकि इधर हम साइड में देखे थे स्लाइसर था ना हमारा, तो स्लाइसर कुछ और कलर में था, तो हम इसको लेते हैं, इसको डार्क कलर कर देते हैं, ए वाली डार्क, ठीक है।
जी। हम्म
और इसको सेलेक्ट करते हैं और इसमें हम बॉर्डर, एक बॉर्डर देना जरूरी है, तो हम इसको सेलेक्ट करके और राइट क्लिक फॉर्मेट सेल पे जाते हैं, बॉर्डर्स पे आते हैं, मोटा वाला बॉर्डर रहेंगे हम, और यहाँ से हम कलर चूज करते हैं। जैसे ये वाला कलर है ना, ये सेम कलर डालेंगे तो बॉर्डर दिखेगा ही नहीं, मुझे इससे हल्का लाइट कलर चाहिए। मोर फिल में आते हैं, जैसे ये वाला कलर है ना यहाँ पे डाला हुआ,
हम्म
इससे हल्का ए है, अच्छा इससे हल्का ए है, या ए भी हो सकता है, ये ठीक है ना। और हम साइड में डालते हैं,
हम्म
दिख गया ना सर, एक
जी।
एक बॉर्डर की तरह दिख रहा है, जैसे लग रहा है कि यहाँ पे मोटा एक डने, क्या बोलते हैं, खेतों की जो डनेरी होती है, मेड़ होती है, बॉर्डर्स होते हैं, उस तरह से लग रहा है ना।
हम्म हम्म
ओके, अब अब ऊपर से हम एक एरिया को यहाँ छोड़ते हैं, एक रो छोड़ देंगे और हम एक एरिया पकड़ते हैं, ये साइड में छोड़ेंगे तो इसको छोटा कर देते हैं थोड़ा सा, इसको लेते हैं और इस पे हम कर देते हैं एक ब्लू, ज़्यादा ब्लू हो गया, मोर फिल पे आता है, हमने ये वाली कलर कर रखी है ना, ज़्यादा लाइट हो गया, चलेगा इतना, ये चलेगा, ये ज़्यादा लाइट हो गया ना सर, पीछे का बैकग्राउंड नहीं दिख रहा है ना।
हम्म
मोर फिल तो वही है कलर, ये सही रहेगा, ये ठीक है। चाहिए तो अपने हिसाब से हम कर सकते हैं कम भी ज़्यादा। और फिर इसके बॉर्डर में आते हैं, बॉर्डर मोटा वाला लेते हैं और हमने बॉर्डर में ये लिया है ना, हम ये वाला ले लेते हैं, चाहे ये ऊपर वाला सही है, लाइट हमेशा रहता है, और हमने चारों तरफ से ले लिया। ठीक है सर,
हम्म
अब इसको कॉपी कर, देखिए फॉर्मेटिंग तो अपने हिसाब से करेंगे, लेकिन देख लीजिए जो अच्छा लगे कर लीजिए।
हम्म, जी।
चार मुझे तीन सेक्शन चाहिए मुझे, तो हमने तीन ले लिया, और इसके बीच जो गैप है ना उसको करते हैं कम, छोटा करते हैं इस तरह से। ये तो इसको रखने देंगे, बड़ी जरूरत पड़ सकता है, इसमें डिलीट बाद में। उसके बाद एक रो यहाँ छोड़ते, इसको सेलेक्ट करते हैं, इतना दूर में मुझे चार्ट लेना है, तो सेम कलर और फॉर्मेट पे जाके लाइट वाला बॉर्डर मोटा, एफ फोर प्रेस करते हैं तो लास्ट एक्शन को रिपीट करता है, तो इसमें बॉर्डर फिर एक रो नीचे छोड़ते हैं तो भी एफ फोर करते हैं, बॉर्डर तो लगाए नहीं।
ओके।
अच्छा, इसमें हम ये वाला बॉर्डर लगाते हैं फॉर्मेट सेल, और ये जो हमने लिया हुआ है सेकेंड वाला, इसी बॉर्डर को अप्लाई करके देखते हैं कि ये कैसा लगता है। ये बेटर लग रहा है सर, ये बताइए अब ये बेटर है या ऊपर वाला बेटर है?
हाँ, नीचे वाले बॉर्डर ज्यादा दिख नहीं रहा है,
तो बेटर नहीं है ना,
ऊपर वाला थोड़ा क्लियर है।
नहीं। अच्छा चलिए, तो हम ऊपर वाला ही लेते हैं। फिर यहाँ पे हम पूरा इसको लेते हैं नीचे तक, एफ फोर, और हम इसको दे देते हैं। हो गया। तो ये हमारा ये हमारा तैयार हो गया इंटरफेस।
स्लाइसर एरिया,
इसको क्या बोलते हैं?
layout, layout inter.
इंटरफेस हमारा तैयार हो गया, लेआउट तैयार हो गया। अब इसी पे इसी के अकॉर्डिंग हम करेंगे। अब मुझे यहाँ पे आ, यहाँ पे टोटल सेल्स कंपेयरिंग में हमें एवरेज ऑफ एम आर पी चाहिए, कितनी क्वांटिटी टोटल बिकी है और किस एवरेज ऑफ रेट से बिकी है। ठीक है, right click, format cell, colour same select करते हैं और हम सिर्फ ए वाला ये पतला ही लेते हैं, ए वाला से। ठीक है, और यहाँ पे हम लिखते हैं, दो बार मर्ज कर लेते हैं, एक ही साथ एक ही मर्ज करते हैं, दो नहीं करते। टोटल सेल्स क्वांटिटी, और इसको जब भी हमारा कलर पीछे का कलर डार्क है तो वाइट होना चाहिए, कौन सा कलर, फॉन्ट कलर, और हमने बोल्ड कर दिया। और सेम इसको दोनों को सिलेक्ट करके मर्ज करते हैं, एवरेज, ठीक है। यहाँ पे बॉर्डर ज़्यादा हो गया, नो बॉर्डर, और यहाँ होगा हमारा stock available, total sales by total return, मतलब कि यहाँ टोटल सेल्स की कितने ऑर्डर आए, यहाँ हम डालेंगे कि हमें इसमें आ, कितना रिटर्न हुआ, रिटर्न होने के बाद कितना सेल बच रहा है, ठीक है सर।
हम्म।
और यहाँ हमें स्टोर बाय सेल, इसमें तो ये करेंगे अवेलेबल स्टॉक बाय स्टोर, इसको भी सिलेक्ट करते हैं और इसको भी सिलेक्ट करते हैं, थोड़ा छोटा करते हैं। अब चलिए हम यहाँ पे अपना data लगाते हैं। तो पिवट टेबल लगाएंगे। पिवट टेबल में हम यहाँ पे पिवट टेबल, अब मुझे स्टॉक इसमें अपना सपोर्ट में लेके जाना है, हमने सपोर्ट पे ले गया एंड ओके। अब सपोर्ट में ले जाने के बाद हम क्या कर रहे हैं, इसमें सबसे पहले चाहिए टोटल सेल, ठीक है। तो हमने क्वांटिटी को यहाँ डाल दिया। उसके बाद था average of M R P, M R P के यहाँ डाला और यहाँ से हम एम आर पी का एवरेज निकाल दिया, ठीक है। फिर आता है स्टॉक अवेलेबल।
हम्म हम्म।
अब स्टॉक अवेलेबल ऐसे नहीं करेंगे हम, जितना क्वांटिटी सेल हुआ है उतना स्टॉक बचेगा ना सर। तो स्टॉक कर दूंगा तो जो स्टॉक ऑलरेडी है उस समय जो स्टॉक आया उसी हिसाब से आ गया ना सर।
हाँ, मतलब stock available will be total minus जितना बिका है।
हाँ, sum of quantity minus stock. तो यहाँ पे
हम्म
अवेलेबल एस टी के हमसे एक नया बना रहे हैं और यहाँ पे हम लिख रहे हैं कि quantity minus stock minus quantity होगा। स्टॉक हमेशा ज़्यादा होता है ना,
हम्म। जी।
तो ये आ गया स्टॉक अवेलेबल स्टॉक, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे देते हैं, अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि रिटर्न, कि टोटल रिटर्न कितना हो, ठीक है।
हम्म हम्म।
अब टोटल रिटर्न कितना हुआ, अब ये तो आगे अब बात आता है कि भाई सोल्ड स्टॉक, क्योंकि क्वांटिटी ऑर्डर आया था इतना, इतने ऑर्डर में से सम ऑफ रिटर्न इतना ज़्यादा हो गया ना, data कुछ गड़बड़ है क्या मेरा? अच्छा, रिटर्न में हमने कुछ ज़्यादा अमाउंट डाल दिया है। बेसिकली ये data मैंने बनाया तो उसमें सोचा नहीं था कि एक से लेके हमने आ, पाँच रिटर्न करवा देते हैं और एक बार इसको रिफ्रेश करेंगे तो रिटर्न मेरा कम जाएगा। सही है ना सर,
जी। <clears throat>
Return आया। अब बात करते हैं कि कितना क्वांटिटी सोल्ड हुआ, तो क्वांटिटी माइनस रिटर्न, तो यहीं पे कैलकुलेटेड फील्ड में जाते हैं, हाँ S L sold quantity Q, यहाँ पे क्यू टू वाई, और यहाँ पे हम करते हैं रिटर्न, नहीं क्वांटिटी जो सेल हुआ है वो माइनस हमारा रिटर्न ऐड, ये आ गया।
जी।
ठीक है सर,
हम्म।
क्लियर है।
जी।
अब इसको आप पिवट इसके ऊपर डैशबोर्ड पे डालते हैं, तो इसको थोड़ा सा मर्ज करके बड़ा कर देते हैं और यहाँ पे इक्वल हम अपना ये लेते हैं, सपोर्ट में आते हैं, हम इसको ले लेते हैं, बट गेट पिवट का सिलेक्ट हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि जब इसमें बहुत सारा लिस्ट होता है ना उसमें गेट पिवट से दिक्कत होता है।
हम्म।
अब इसको यहाँ पे डालते हैं, इसको थोड़ा सा बड़ा करते हैं, कलर एवरेज और एम आर पी, हमने इसको सेम सेलेक्ट किया, इक्वल, हम सपोर्ट पे चले गए और एवरेज एम आर पी को लिया। पर एक दिक्कत है कि एवरेज एम आर पी इस तरह से आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, फॉर्मेट करेंगे।
हम्म।
तो यहीं पे फॉर्मेट करेंगे दिक्कत होगा, हम यहाँ पे वैल्यू व्यू में जाते हैं, यहीं पे नंबर फॉर्मेट, और यहाँ पे हम जीरो दे देते हैं, ठीक है ना,
फॉर्मेट फॉर्मेट पर। हम्म। जी।
कस्टम फॉर्मेटिंग एंड ओके। तो डैशबोर्ड पे आ गया, तो एक रिफ्रेश करना होगा क्या गेट पिवट का, नहीं, बेसिकली फॉर्मूला हमेशा ओरिजिनल लगता है। यहाँ क्या करेंगे हम, राउंड का फॉर्मूला लगाएंगे, राउंड, और यहाँ पे कॉमा कर देंगे जीरो का। हम नॉर्मली यहाँ से भी कर सकते थे, लेकिन किसी ने फॉर्मेटिंग चेंज कर दिया या पिवट टेबल भी कई बार फॉर्मेटिंग अपडेट कर देता है तो दिक्कत होता है।
ओके।
अब इसमें हम रुपीज़ का सिंबल लगा देते हैं, तो मेरा तो डिफ़ॉल्ट है इसलिए लगा दिया, बट आपका डिफ़ॉल्ट नहीं होगा तो आप क्या करेंगे, तो इंडेंट, ठीक है।
हम्म।
तो ए हमारा हो गया, ए आर एस लग गया कि पाँच रुपये एवरेज एम आर पी से सेव हुआ। अब मुझे यहाँ मुझे अपना फ्लो चार्ट देना है, तो एक बार और एक चार्ट यहाँ बनाते हैं पिवट टेबल में, सपोर्ट में आते हैं यहाँ पे,
हम्म,
और मैं स्टोर वाइज करना चाहता हूँ, ठीक है ना। स्टोर रख दिया और हमने इसकी यहाँ पे क्वांटिटी रख ली, और इसके ऊपर हम बना रहे हैं लाइन चार्ट। फिर जाते हैं डिजाइन में, हम ए वाला लाइन चार्ट या कोई और लाइन चार्ट हम ले सकते हैं। यहाँ से हमने ये लिया है ना, कोई और भी ले सकते हैं, ये ठीक रहेगा ना सर।
हम्म। नहीं सही है।
अब इसको यहाँ से हम कट करते हैं और डैशबोर्ड पे आते हैं। मुझे यहाँ नीचे रखना है, तो सबसे पहले जो ये स्टोर है इसको हटा देते हैं, ये इसको हटा देते हैं, टोटल हटा देते हैं, टाइटल नहीं चाहिए, ये इसको भी राइट क्लिक करके हाइड कर देते हैं। बट ये लाइन की जगह पे एरिया चार्ट रहता तो अच्छा रहता, तो इसको राइट क्लिक करके चेंज data सीरीज टाइप, और मैं इसको लाइन में ही एरिया सॉरी एरिया में ही सेम चीज़ लेता हूँ यहाँ से, और इसकी डिजाइन में आता हूँ और यहाँ भी लाइन ये सही है ना सर,
हम्म हम्म।
हटाया हटाया, लाइन है इसको हटाया, बैकग्राउंड उस यहाँ सेलेक्ट करके होम से भी जाके हम इसको नो फिल कर देते हैं क्योंकि हमें बैकग्राउंड पीछे वाला चाहिए,
राइट।
और इसको करता हूँ छोटा, ठीक है सर।
हम्म
बॉर्डर भी है तो यहाँ फॉर्मेट में आके देखिए शेप्स आउटलाइन दिख रहा है, इसको कर दीजिए नो आउटलाइन, ताकि ये चार्ट का जो बॉर्डर था वो ना दिखे। हो गया सर एक सेक्शन कंप्लीट।
हम्म
अब यहाँ पे आता है अवेलेबल स्टॉक, इसको सेलेक्ट करते हैं यहाँ पे और करते हैं मर्ज इक्वल, सपोर्ट में आते हैं, अवेलेबल स्टॉक को सेलेक्ट करते हैं, इसको ऊपर बोल्ड थोड़ा सा बड़ा, ठीक है।
जी। हम्म
अब यहाँ पे आता है चीजें कि टोटल हमारा कितना मतलब कि सेल हुआ, टोटल सेल कितना हुआ, मतलब कि रिटर्न को छाट के। तो यहाँ पे सोल्ड क्वांटिटी को हमने ले लिया और कितना मेरा यहाँ पे रिटर्न, कितना हमारा क्या हुआ रिटर्न।
हम्म।
और इसमें हमने रिटर्न हमने ले ली, दो चीज़ कर ली हमने।
हम्म,
मिडल कर देता हूँ इसको, ही मिडल कर देता हूँ। अच्छा, अब जो है कंडीशनल फॉर्मेटिंग में आते हैं, यहाँ पे आइकन्स वगैरह होंगे बहुत सारे, है ना आइकन्स।
जी जी।
तो मुझे ये डाउन अप का चाहिए, क्या चाहिए? डाउन अप का।
हम्म।
तो प्रॉब्लम ये है यहाँ पे हमें एक चीज़ करना है कि जितना हमारा क्वांटिटी जितना हुआ, अब इसके नीचे यहाँ तो ठीक है, अब इसके नीचे यहाँ पे हम परसेंटेज डाल देते हैं, ठीक है ना,
okay.
छोटा, एकदम छोटा, इक्वल हमने इसको डिवाइड कर दिया इसके टोटल सेल्स, तिहत्तर परसेंट आ गया सर।
हम्म।
और इसको एकदम छोटा कर देते हैं, एकदम छोटा, और कर देते हैं व्हाइट और टॉप, ठीक है ना, और बोल्ड भी कर दीजिए। अब यहाँ पे हमें आइकन्स लगाने, तो इसमें मेरा है कि अगर सत्तर परसेंट से ज़्यादा हमारा सेल रह जाता है, तीस परसेंट तक रिटर्न हमारा एक्सेप्टेबल है, तीस परसेंट के बाद जो है एक्सेप्टेबल नहीं,
हम्म। नहीं।
तो ये तो हमेशा ऊपर जाएगा। तो मैनेज रूल पे आते, इस पे आते, ठीक है ना। इस पे आने के बाद लेकिन प्रॉब्लम ये है कि तीस परसेंट कितना हो, क्योंकि इस पे हम आ, मान लीजिए कि अगर हम यहाँ पे फॉर्मूला लगाते हैं, ठीक है ना, तो फॉर्मूला में हम देंगे this is the greater than zero point
Zero three
zero seven,
seven zero seven.
ठीक है ना। इसमें भी हम देते हैं फॉर्मूला, इसमें भी सेम फॉर्मूला रख देते हैं, और सत्तर परसेंट से नीचे आएगा तो ये वाला आएगा। ओके अप्लाई, ये हट गया।
टोटल सेल सत्तर परसेंट, अच्छा तिहत्तर परसेंट है ये तो।
तो ये तो है ना ग्रेटर देन दिया ना,
जीरो पॉइंट जीरो सेवन या zero point seven?
Seven zero आएगा यहाँ पे, आई इलेवन। एक मिनट देख लीजिए कौन सा, ये कौन सा है हमारा
ये दो है ना, I eleven ही है, seventy three percent I eleven है।
I eleven, फॉर्मूला सेट क्यों नहीं कर रहा फिर यहाँ?
नहीं, आपने सेवेंटी थ्री परसेंट दिया है इसमें, I eleven is seventy three percent. ये हमने टू सेवन वन फोर देखना है कि सेवेंटी थ्री परसेंट।
हम्म
I eleven जो है वो है जिसमें सेवेंटी थ्री परसेंट लिखा हुआ है।
हाँ, तो ये हमें हमें ही बोलना चाहिए आई इलेवन अगर सेवेंटी थ्री परसेंट ज़्यादा हो तो अप दिखे, अदरवाइज डाउन दिखे, तो नहीं दिख रहा है। अच्छा सेवेंटी थ्री परसेंट पूरा लिखना होगा क्या यहाँ पे, एक मिनट देख लेते हैं परसेंटेज लगा के। अभी भी नहीं दिख रहा है। तो आइकन में फॉर्मूला लग रहा है सही से वर्क नहीं करता। अब प्रॉब्लम ये भी है ना सर, अब मुझे आ, आ, यहाँ पे आ, यहाँ से लेना है और हमें लगाना यहाँ पर है, तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा कि इन दोनों को आ,
अलग करना पड़ेगा।
अलग करना पड़ेगा या नीचे करना पड़ेगा, समझ रहे ना? कि दोनों अलग अलग कॉलम होता तो चलता, लेकिन दोनों एक ही कॉलम है।
हम्म हम्म।
अच्छा आइकन्स में कुछ ऐसा है, एक बार देखते हैं। इंसर्ट के अंदर आइकन होते हैं, चलो कंडीशनल फॉर्मेटिंग अगर नहीं लग रहा है तो हम आइकन्स में लगा देते हैं। यहाँ पे सैम्बल, एक काम करते हैं, इस पर हम बाद में टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, हम यहीं पे लगा देते हैं, ठीक है ना।
ओके।
और यहीं पे हम क्या कर देते हैं, आइकन लगा देते हैं, ये वाला आइकन।
तो खुद ही आ गया seventy three percent already, green आ गई।
नहीं तो इस पर हम कंडीशन नहीं ना लगाए इस पर, लेकिन फिर अलग हो गया यहाँ पे।
ओके।
हमें एक कॉलम इंसर्ट करना ही पड़ेगा।
यहाँ पे इसको दोनों को मर्ज करते हैं। मर्ज करने के बाद हम इसको लेते हैं, ठीक है। कंडीशन फॉर्मेटिंग में जाते हैं, आइकन लगाते हैं और फिर यहाँ पे हम कंडीशनल फॉर्मेटिंग को एडिट करते हैं। एडिट करने के बाद मैं यहाँ पे नंबर देता हूँ, नंबर नंबर, और दोनों में हम जीरो पॉइंट सेवन जीरो ले लेते हैं, seven zero, okay and apply. यहाँ पे काम में भूल गए, यहाँ पे शो आइकन ओनली, तो यहाँ देखिए सिर्फ आइकन शो हो रहा है और ऐसा आइकन।
हम्म हम्म,
इसकी साइज बड़ा करना है, देखिए बड़ा करके, ठीक है।
सही।
और अब यहाँ पे आ गया, ये आ गया। अब सेम यहाँ भी करना है मुझे आ, कि कितना बचता है, तो यहाँ तो हम वहाँ लगा भी सकते हैं कि कितना सोल्स क्वांटिटी है। तो सेम इसको लेते हैं, डिवाइड करते हैं थ्री सेवन वन जीरो से और इसके ऊपर हम परसेंटेज लगाते हैं और इसको छोटा करते हैं, यहाँ से छोटा, इसको अप, यहाँ अप करते हैं और कलर करते हैं, ठीक है सर।
हम्म हम्म
और यहाँ पे हम इसको करते हैं मर्ज, सेलेक्ट करते हैं इसको, ठीक है, और इसके ऊपर भी सेम कंडीशन फॉर्मेटिंग का आइकन, ठीक है।
मर्ज। हम्म
और कंडीशनल फॉर्मेटिंग में हम जाते हैं, इस पर डबल क्लिक करते हैं और यहाँ शो आइकन ओनली सबसे पहले,
Less than,
then percentage, then percentage. तो थर्टी यहाँ पे जीरो पॉइंट थ्री जीरो से, सॉरी यहाँ पे आएगा लेस देन, नहीं लेस देन नहीं होगा, यहाँ पे जीरो कब आएगा,
लेस देन करके उसको।
क्योंकि यहाँ मुझे सत्ताईस परसेंट जो है चाहिए होगा। तो सत लेस देन तो है ही नहीं यहाँ पे, लेस देन में यहाँ डालना होगा, हाँ लेस देन में यहाँ डालना होगा कि जीरो पॉइंट थ्री जीरो से अगर
कम हुआ।
लेस है, नहीं ग्रेटर है यहाँ पे
तो लास्ट वाला जो खुद ही बता रहा है less than zero point three, तो पहले तो हम बिल्कुल ही फिल ना करें।
जीरो पॉइंट थ्री जीरो,
वो लास्ट वाला खुद ही बता रहा है ना जो when less than zero point three.
हाँ less than thirty में नहीं, तो ये तो हमें ग्रेटर देन थर्टी में ये उल्टा करना है ना, हमें रिवर्स करना है, रिवर्स ऑर्डर। हाँ अब सही है, ठीक है ना। तीस से ऊपर जाएगा तो ये शो करेगा, तीस तीस सेम है
बट ये ये लास्ट में नंबर की जगह पे परसेंटेज नहीं जाएगा टाइप में?
नहीं, परसेंटेज परसेंटेज कैलकुलेट करेगा।
नहीं, when less than zero point three तो रेड एरो होना चाहिए ना, क्योंकि वो स्टॉक कम हो रहा है।
हाँ क्या
लेस देन पॉइंट थ्री तो रेड रेड एरो होना चाहिए ना।
नहीं, लेस देन ग्रीन आना चाहिए ना, रिटर्न है ना सर, नहीं समझ, एक कंपनी के लिए नुकसानदायक,
अच्छा ओके ओके, अच्छा ओके रिटर्न है ये, सॉरी सॉरी हाँ।
समझ है ना, ये तो कंपनी के लिए नुकसानदायक है ना, ज़्यादा होगा तो कमेगा।
हम्म
अब जैसे तीस परसेंट से ऊपर जाएगा
तो वो रेड रेड हो जाएगा।
रेड हो जाएगा, तो ज़्यादा बड़ा कर दिया, थोड़ा छोटा कर दिया, ठीक है।
हम्म
अब यहाँ पे एक हमें एक चार्ट चाहिए आ, कि टोटल स्टॉक अवेलेबल स्टॉक का एक चार्ट चाहिए, ठीक है, total stock and available stock का।
hmm
तो एक और पिवट हम लगाते हैं, हालांकि पिवट मल्टीपल पिवट्स को इसको कॉपी करके भी लगाया जा सकता है, ठीक है। तो इसमें हम स्टोर हटा देते हैं, यहाँ पे हम इस, इस क्वांटिटी भी हटा देते हैं, हम यहाँ डालते हैं स्टॉक और यहाँ पे डालते हैं अवेलेबल स्टॉक, ठीक है सर।
हम्म हम्म हम्म।
और इसके ऊपर हम एक डोनट चार्ट लगाते हैं। ये डोनट चार्ट में ऐसा अलग अलग क्यों क्या आ गया, एक ही आना चाहिए ना। राइट क्लिक करते हैं, सिलेक्ट data,
सम और सम ऑफ एवरेज।
यहाँ पे हम यहाँ पे दिक्कत होगी ना, हमें ऐसा चाहिए कि ये दोनों एक ही बनने चाहिए डोनट चार्ट में, लेकिन दोनों अलग अलग हो गए। तो उस केस में हम एक जगह पे इसको लिंक कर देते हैं, ठीक है ना सर, ऊपर नीचे। अच्छा ये ऊपर नीचे कर दे तो होगा, यहाँ पे हमारे ऊपर वैल्यूज को यहाँ रख देते हैं तब होगा। इसके बाद यहाँ पे आते हैं डोनट चार्ट लगाते हैं। हम्म मुझे ऐसा चाहिए था बिल्कुल,
ओके।
ठीक है ना, ताकि बताया ना कि कितना स्टॉक अवेलेबल है, कितना यूटिलाइज हुआ है,
कितना? जी।
ठीक है ना। मैं टोटल स्टॉक कितना आया था, कितना यूज हो गया, समझे कि नहीं सर?
हम्म, हाँ नहीं समझिए, टोटल में से जितना हम्म, निकल गया वो तो बाकी कितना बचा।
ठीक है, यहाँ गड़बड़ है, इसमें से इसको माइनस करें तो दोनों बराबर बराबर दिखा रहा है, गड़बड़ है ना सर?
ऑलमोस्ट बराबर ही है ना, ऑलमोस्ट बराबर ही है ना। तीस हजार है वो उनतीस हजार है, I mean सॉरी तीन लाख है वो।
तो मुझे तीस हजार में उनतीस हजार, तीस तीस हजार के उनतीस हजार का चाहिए ना, तीन लाख में उनतीस हजार चाहिए ना, फिफ्टी फिफ्टी थोड़ी होगा।
वो तीन लाख है, वो तीन लाख है दो, नहीं तीन लाख वो है, ये दो लाख छियानवे हजार, तो ऑलमोस्ट फिफ्टी फिफ्टी है।
नहीं गड़बड़ है। देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, लिंक करना है। देखिए मुझे कैसा चार्ट चाहिए बताता हूँ आपको। इसको सेलेक्ट कर लिया और हमें इसमें से सेलेक्ट कर माइनस से, और मुझे इसको सेलेक्ट करेंगे इंसर्ट, और मुझे चाहिए ऐसा चार्ट कि इतना अवेलेबल है, इतना फिल हुआ है, दिख रहा है सर?
सेल हुआ है। हम्म हम्म।
समझे कि नहीं समझे? ऐसा चाहिए था।
तीन हजार सात सौ दस है सम ऑफ quantity.
हाँ तो ये sum Of available stock को हटा देता हूँ, इसके जगह पे हमें क्वांटिटी चाहिए, कितना परसेंट यूज हुआ है वो ना दिखाना है हमें सर, समझे कि नहीं?
हम्म सम ऑफ, अच्छा टोटल स्टॉक तीन लाख है, उसमें से क्वांटिटी ये ये तो स्टॉक और क्वांटिटी का हो गया आपस में।
हम्म हाँ तो वही ना, मेरे पास स्टॉक इतना था, इतना बच गया, इतना पूरा ग्रीन एरिया स्टॉक मेरा बचा हुआ है अभी तक।
मतलब तीन लाख में से हमने अपनी सत्ती तीन हजार सात सौ दस ही बेचे हैं।
हम्म ये सही तब दिखाएगा ना, तो फिफ्टी फिफ्टी हो जाएगा तो क्या फायदा दोनों में, बताइए।
ओके। तो मतलब हमने सिर्फ अभी तक तीन लाख एक परसेंट ही बेचा है इसका मतलब,
जी हाँ जी हाँ,
सारे स्टोर्स का मिला के उसका जो कौन। ठीक है।
समझे कि नहीं मैं जो कहना चाह रहा था?
शुरू करते हैं। तो ये हमने यहाँ से इसको चूज कर लिया, इसको यहाँ से हम कट, यहाँ पे ये भी नहीं चाहिए, हमें यहाँ से हटा दिया, और इसको हम कट करते हैं यहाँ से। कट करने के बाद डैशबोर्ड पे जाते हैं, मुझे इसको यहाँ रखना है और सबसे पहले तो इसकी बैकग्राउंड कलर यहाँ से कर देते हैं नो फिल। इसकी जो बॉर्डर है फॉर्मेट में जाके हम कर देते हैं नो बॉर्डर, इसको करते हैं छोटा छोटा इतना जो कि हमारा
हाँ, फिट आ जाए।
यहाँ पे फिट आ जाए, ठीक है। और फिर हम यहाँ पे नीचे कर्सर रखते हैं, ऊपर में जाते हैं और इसको सेलेक्ट करके करते हैं मर्ज। मर्ज करने के बाद इसमें या नीचे वापस कर्सर रख के जाते हैं इक्वल, और हम यहाँ करते हैं आ, जो सेल हुआ है डिवाइड बाय, नहीं है सेल नहीं, जो टोटल है, टोटल स्टॉक है, तो मतलब टोटल स्टॉक कितना होगा हमारे पास, आ, सेल प्लस अवेलेबल,
दो लाख। हम्म।
ठीक है ना, ये हो गया। और हमें इसको सेलेक्ट करना है और डिवाइड लगा देना, और फिर इसको करना है हमें परसेंटेज में, और इसको मिडल में करना है, वाइट कलर और थोड़ा सा बड़ा, समझ गए,
नाइन्टी नाइन परसेंट बचा हुआ है जी।
नहीं नहीं बचा हुआ है। अब यहाँ हम अवेलेबल स्टॉक, मतलब कि यहाँ पे अवेलेबल स्टॉक बाय स्टोर चाहिए हमें, ठीक है ना, किस स्टोर में कितना हमें हुआ है।
हम्म।
तो हम क्या करते हैं कि इसको सेलेक्ट कर, इसी को चार्ट को सेलेक्ट करके कॉपी करके यहाँ डालते हैं, और अवेलेबल क्वांटिटी जो है इसको हटा देते हैं, और इसके अंदर अवेलेबल स्टोर है ना, स्टॉक, यहाँ डाल देते हैं, ठीक है।
हम्म।
और फिर इसके अंदर हम डालते हैं यहाँ पे आ, चार्ट, इसमें चार्ट लगाते हैं, ये वाले चार्ट। देखिए मुझे ऐसा नहीं चाहिए, अगर मैं रात राइट क्लिक करके डिजाइन पे जाता हूँ, स्विच रो और कॉलम करता हूँ, एक मिनट रुक जाइए, इसको ऐसे नहीं करना है, मुझे इसमें स्टॉक नहीं चाहिए, ठीक है। इसमें मुझे अपने हिसाब से करना पड़ेगा। आ, मुझे मेरे पास ये टोटल कितना अवेलेबल स्टॉक है, टोटल स्टॉक कितना है, तो यहाँ स्टॉक कर देता हूँ, टोटल स्टॉक ये है,
तीन लाख कुछ था ना।
ठीक है।
हम्म
अब मुझे इस पर चार्ट चाहिए, तो मैंने नहीं, अवेलेबल स्टॉक ये रहा, टोटल स्टॉक ये रहा, और हमारा स्टोर ये रहा, सेल्स ये रहा इतना। इसको यहाँ रख देता हूँ मैं और इस पर इंसर्ट करता हूँ ए वाले चार्ट, दो अलग अलग बन रहा है ना। हाँ, एक मिनट, इसको यहाँ रखता हूँ, एक बना, ठीक है sir.
hmm Sum of stock, sum of available stock.
हाँ, Format axis में जाता हूँ और इसका जो है ना मिनिमम जीरो, मैक्सिमम जो है मैं थर्टी थर्टी टू थाउजेंड कर देता हूँ।
Okay.
मेरा एवरेज है कि thirty maximum thirty two thousand sales रहता ही रहता है। तीन मैंने तीन लाख मैंने तीन लाख बीस हज़ार हमने इसको सेट कर दिया, ठीक है ना, ताकि यहाँ पे दिखता रहेगा।
Two okay. हम्म
अब इसको मैंने हटा दिया, इसको भी हटा दिया, इसको भी मैंने हटा दिया और राइट क्लिक करके इसको कर दिया हाइड, और पीछे वाला है ए वाला है, राइट। इसको सेलेक्ट करके हम इसकी कलर जो है वो कर देते हैं ब्लैक, नहीं नहीं वाइट, और इसकी कलर मैं कर देता हूँ ब्लैक, ठीक है। टोटल भी मैं यहाँ से हटा देता हूँ, इसको करता हूँ, इसको पहले छोटा कर देता हूँ ताकि मैं इसको आसानी से छोटा कर सकूँ, ज़्यादा छोटा ना हो ना, ठीक है।
हम्म
यहाँ पे कट किया, डैशबोर्ड पे गए और हमने पेस्ट कर दिया और इसको छोटा करते हैं, यहाँ पर रखेंगे, यहाँ पे। अच्छा, इसमें एलिमेंट में आते हैं, एक्सिस रखते हैं, ठीक है ना, एक्सिस रखते हैं, एक्सिस को छोटा कर देते हैं, कलर को कर देते हैं नो फिल, इसकी कलर को नो फिल करते हैं, कलर जो है उसको कर देते हैं वाइट, ठीक है सर। और इसकी लेखी फॉर्मेट मैं कर देता हूँ यहाँ से नो बॉर्डर, नो आउटलाइन हो गया।
हम्म
अब इसको थोड़ा सा चौड़ा करता हूँ, अब सही है ना। अब यहाँ पे हम सिर्फ इसके एक स्लाइसर जो है यह है यहाँ पे हम जाते हैं, यहाँ पे डेवलप एनालाइज में स्लाइसर्स, और मुझे इसको सिटी वाइज चाहिए, मैंने स्टोर वाइज, ठीक है ना।
हम्म।
आ,
जी स्टोर। हम्म
इसको यहाँ पे करते हैं छोटा, इसको भी करते हैं यहाँ पे छोटा, इस तरह से, ठीक है। और स्लाइसर सेटिंग में आते हैं। अच्छा, इसमें हम डायरेक्ट कलर अपना नहीं कर सकते, स्लाइसर का अपना एक फॉर्मेटिंग है, हम वही ले सकते हैं जो आपको इसमें लगता है कि हाँ ठीक है, चाहे ग्रीन वाला ले लीजिए या जो लेना चाहते हैं ले सकते हैं।
हम्म।
अब ऐसा नहीं कि स्लाइसर की हम अपनी तरफ से कोई ये कर दे, कलर सलर कर दे, वो नहीं कर सकते। स्लाइसर सेट, सेटिंग में भी वही है, देख पा रहे हैं, डिस्प्ले हेडर, हेडर हटा दीजिए,
जी। हेडर।
ठीक है ना सर। अब ठीक सही दिख रहा है।
हम्म। सही।
और इसको इसके साइज को थोड़ा सा छोटा कर देते हैं, थोड़ा ज़्यादा दिखेगा। विड्थ को भी थोड़ा सा घटा देते हैं, तो सॉरी ज़्यादा घटा गया, ओके।
हम्म
अब यहाँ पे पुणे सेलेक्ट करूँगा तो पुणे का स्टोर, दिल्ली तो दिल्ली का, यहाँ का यहाँ पे दिख रहा है सर।
हम्म हम्म
अब यहाँ पे ओवरऑल चाहिए होगा हमें ना, यहाँ पे चाहिए, इसकी ज़रूरत नहीं है सर हमें, ये हटा देते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं है। अब मुझे यहाँ पे चाहिए month wise total sale, simple. अब कोई खास अब टाइम नहीं लगेगा, हो जाएगा थोड़ा देर में।
मंथली मैंने यहाँ रखा, मंथ वाइज हमने यहाँ पे सेल्स क्वांटिटी इसको लिए इंसर्ट गए, चार्ट, यहाँ से हम चार्ट लेते हैं, चार्ट्स में जाते हैं, डिजाइन में अपना डिजाइन चूज करते हैं जो आपके लिए सुटेबल हो। जैसे मैंने इसी को चूज किया,
हम्म।
ये सही है ना,
जी, मैच कर रहा है।
ये ये सही है। उसके बाद यहाँ पे हम इसको राइट क्लिक करके हाइड कर देते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं सेल्स बाय मंथ,
मंथ।
ठीक है। इसको यहाँ से कट करते हैं और यहाँ हम इसको पेस्ट करते हैं और ये टोटल हटा देते हैं, टोटल नहीं चाहिए, और पूरा कितने एरिया में इसको फैला देते हैं, क्योंकि मंथली सेल्स में हमें देखना जरूरी है किस महीने में क्या सेल है, this is the important.
हम्म।
उसके बाद यहाँ मुझे चाहिए सिटी के हिसाब से कि क्या स्टार है, तो सिटी के हिसाब से क्या सेल है मुझे चाहिए। तो हम जो चार्ट लगाए हैं, जो मंथली चार्ट हमने लगाया हुआ है ना क्वांटिटी, इसी को कॉपी करते हैं और इसके बगल में हम रख देते हैं, और इसमें हम मंथ हटा के सिटी डाल देते हैं, स्टोर स्टोर डाल देते हैं, स्टोर, और इस पे हमें रेडार चार्ट चाहिए, ठीक है सर,
सिटी। हम्म।
क्योंकि अदर चार्ट नहीं, इसमें नहीं होगा, इसमें हाँ रेडार चार्ट। और इसके डिजाइन में आते हैं, ये सही है ना,
हम्म।
और right click, hide buttons, total नहीं चाहिए, यहाँ भी यहाँ रख देते हैं sales by Store.
Sales by store.
अब रेडार चार्ट दिए ताकि पता चले ना, चारों तरफ से सिटी दिख जाए, स्टोर इस तरह से मैप की तरह से। तो यहाँ पे पेस्ट करते हैं, इसको सेलेक्ट करके छोटा करते हैं और इसकी जो बैकग्राउंड कलर है वो हम ले लेते हैं। ठीक है सर।
हम्म।
अब इसको व्हाइट करना है तो इसको व्हाइट कर दीजिए, वरना ये भी ठीक दिख रहा है क्या,
हाँ, दोनों चलेगा वैसे।
अच्छा दिख। अब मुझे यहाँ पे चाहिए स्टोर, हमने मंथ वाइज बना लिया, हम मुझे अपना स्टोर वाइज, अब प्रोडक्ट वाइज चाहिए मुझे, प्रोडक्ट वाइज कितनी हमारी क्वांटिटी सेल हुई है। यहाँ से स्टोर हटाते हैं और यहाँ से प्रोडक्ट को डाल देते हैं, और प्रोडक्ट पे हम यहाँ पे बार चार्ट लगाते हैं, और यहाँ राइट क्लिक कर हाइड ऑल बटन्स, नीचे जो आ रहा है लिखा हुआ ये सिग्नल ये हटा दीजिए, मुझे नहीं चाहिए, इसको भी मुझे नहीं चाहिए, और मुझे ये भी नहीं चाहिए।
प्रोडक्ट।
और डिज़ाइन में आते हैं, अच्छा सा कोई डिज़ाइन देखते हैं, ये वाला डिज़ाइन सही रहेगा, ये ठीक है ना सर।
हम्म। हाँ, वो बैकग्राउंड से मैच करता है।
और यहाँ पे हटा दीजिए, और यहाँ पे इसकी तरह छोटा कर दीजिए ताकि आपका ये जो है ना ये सरफेस एरिया बढ़ जाएगा इसलिए, ठीक है।
जी।
लाइनिंग्स नहीं चाहिए, हटा दीजिए। टोटल सेल्स यहाँ हम लिखते हैं Sales by product, और फिर इसको हम यहाँ से कट करते हैं, डैशबोर्ड में जाते हैं, यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, ठीक है।
Sales by product. हम्म।
ज़्यादा ही नहीं हो गया है, बॉर्डर से हट रहा है, तो फॉर्मेट बॉर्डर हमने इसको लिया, बीच वाला हटा दिया, और ऊपर भी चाहिए नीचे भी चाहिए, और फिल कलर ये वाली थी ना हमारी फिल कलर,
उस, उसके ऊपर वाली थी।
ये तो बॉर्डर कलर है, फिल कलर है,
हाँ अच्छा, फिल कर रहा हूँ।
अब यहाँ पे लास्ट चार्ट, तो लास्ट चार्ट मुझे चाहिए ईयरली मंथली सेल्स रिपोर्ट,
हम्म।
ठीक है, वो भी लाइन में। तो उसको यहाँ पे लेते हैं और लास्ट में जाते हैं, और मैं यहाँ पे प्रोडक्ट आ जाता हूँ, ईयर मंथ, सॉरी ईयर ये यहाँ रखना है, ईयर ऊपर होगा मंथ नीचे होगा, और इस पे इंसर्ट लाइन चार्ट, क्योंकि लंबा है इसलिए जब भी कोई बड़ा होगा ना तो लाइन चार्ट लीजिएगा, ठीक है,
ओके।
तो फ्लो में दिखाएगा। कॉलम चार्ट की एक लिमिटेशन होती है ना सर। ये ठीक दिख रहा है ना,
हाँ ये सही है।
राइट क्लिक हाइड बटन्स कर दिए, टोटल नहीं चाहिए और ये बाकी चाहिए। यहाँ पे लिख देते हैं sales by month year.
Sales by year slash year.
अब यहाँ पे फाइनली हमने इसको यहाँ से कट किया, डैशबोर्ड पे गए और यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया और इसको कर दिया हमने बड़ा यहाँ तक। Okay, so my dashboard is ready.
Hmm hmm.
ये फालतू के एरिया जो है इसको कर दीजिए डिलीट, और इस एरिया में आप रखेंगे स्लाइसर। तो हम सपोर्ट में जाते हैं, एक गलती हमने कर दी, हमें स्लाइसर सारे पहले लगाने चाहिए थे, लेकिन हमने क्या लगाया, बाद में लगाया।
हम्म, अच्छा।
तो अब ये एक काम बढ़ गया है कि सारे फिल्टर कनेक्शन करने पड़ेंगे। तो मुझे मंथ चाहिए, मुझे ईयर चाहिए, मुझे प्रोडक्ट चाहिए, हमें स्टॉक चाहिए। चार जो है हमारा तो स्टॉक नहीं, स्टोर स्टोर चाहिए,
स्टोर चाहिए।
ठीक है,
हम्म।
And okay. अब इन चारों को यहाँ से करते हैं कट। कट करने के बाद जाते हैं डैशबोर्ड पे और यहाँ करते हैं पेस्ट, और पेस्ट करने के बाद सबको एक के नीचे एक इस तरह से लगाएंगे। इसको भी नीचे लगाते हैं और देखते हैं कि जगह कितना बच रहा है, उसके हिसाब से जगह बहुत नहीं, बहुत नहीं है, बहुत नहीं है जगह।
थोड़ा उसका साइज कम छोटा कर दे।
वो करेंगे, देख लिया ना जगह कितना है उसके हिसाब से।
हम्म।
तो सबसे पहले मंथ है हमारा, तो मंथ को हम करते हैं एडिशन में जाके डबल लाइन, क्योंकि मन छोटा है, डबल लाइन होगा, दोनों लाइन इकट्ठा दिखेंगे, ठीक है।
हम्म।
फिर इसको बीच में गैप देंगे, समझा, और फिर इसको भी डबल लाइन, नहीं ट्रिपल लाइन में नहीं दिखता है, डबल लाइन ही ठीक रहेगा।
जी।
और फिर हम नीचे आते हैं, इसको उठा के ऊपर रखते हैं। अब ये सिंगल लाइन रहेगा क्योंकि स्टोर के नाम बड़े बड़े हो सकते हैं ना, इसलिए,
जी स्टोर है। हम्म।
लेकिन थोड़ा छोटा तो किया जा सकता है। ये नीचे जगह बच रहा है ना, ये खाली फालतू जगह है,
हम्म।
इसको भी छोटा कर सकते हैं थोड़ा सा। और यहाँ हम इसको सेलेक्ट करते हैं, यहाँ पर रखते हैं, और फिर यहाँ पे इसको रखते हैं,
एग्जैक्टली।
ठीक है।
जी।
लेकिन एक काम और भी, ये थोड़ा सा छोटा कर दे क्योंकि हमने जो बॉर्डर लगाया था वो भी तो दिखना चाहिए सर।
राइट।
तो फिर फ़ायदा क्या, जब इसको हम स्लाइसर से तो भी देंगे तो फिर फ़ायदा क्या मेहनत करने का। और इसको भी, ठीक है।
हम्म।
और फिर नीचे का जो फालतू एरिया है इसको डिलीट कर देते हैं और कर देते हैं हाइड, ताकि मुझे उतना ही एरिया दिखे जितना हमारा डैशबोर्ड है। एक काम ये जरूर कीजिएगा, जब भी डैशबोर्ड बनाइएगा तो बाकी जो फालतू रो एंड कॉलम होंगे उसको सेलेक्ट करके हाइड कर।
सही। डिलीट, हाइड कर दें।
हाइड हो गया सर।
हम्म हम्म।
अब स्लाइसर्स को भी थोड़ा सा फॉर्मेटिंग देखते हैं कोई अच्छा सा। अच्छा एक बार एक और है कि हमारे इसमें पेज लेआउट के अंदर थीम्स होते हैं, ये वाला थीम्स अगर लेते हैं,
अच्छा, वो कलर ही पूरा चेंज कर देगा। ओके।
कलर ही पूरा चेंज कर देना, तो यह रखिएगा, पहले थीम्स ले लीजिएगा फिर कीजिएगा ना, ग्रीन वगैरह चाहिए, ये चलेगा, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, ये ये सही है, उससे ज़्यादा बेटर ये दिख।
ओके। हम्म।
और इसको भी सिलेक्ट करके स्लाइसर। एक लास्ट काम क्या बच गया, स्लाइसर को कनेक्ट करना। ठीक है सर, स्लाइसर को क्या करना,
हम्म। नेक्स्ट।
इसके लिए जाना होगा स्टोर में, और एक तो लगा दिया, हर पिवट पे जाना है और यहाँ पे पिवट टेबल एनालाइज पे, पिवट टेबल एनालाइज के अंदर यहाँ देखिएगा आपको फिल्टर कनेक्शंस, और जितने भी हमने यहाँ पे स्लाइसर्स लगाए हैं सबका लिस्ट आएगा। बस इसको क्लिक कर दें सिंपल, ताकि सारे के सारे पिवट उससे आपके लिंक हो।
ओके।
देखिए अगर मैंने एक पिवट लगाता हूँ फिर स्लाइसर कर देता, फिर पिवट को copy paste copy paste copy paste करते हैं तो फिर हमें
हम्म। तो खुद ही ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाते हैं।
ऑटोमेटिकली लगाने की जरूरत नहीं। एक गलती मैं बार बार करता हूँ ताकि आप लोगों को महसूस हो कि ये गलती करने लायक नहीं, ठीक है ना।
हम्म।
ऐसा नहीं कि मुझे पता नहीं था, लेकिन मुझे पता था, लेकिन मैंने गलती जानबूझ के किया ताकि लास्ट में जो कई बार स्लाइस में फिल्टर कनेक्शन कर रहा हूँ ना, आप देख रहे।
वो
पहले मैं पहले बता देता था कि हाँ ऐसे कर लो, लेकिन फिर हुआ क्या, लोग गलतियाँ करने लगे, तो मैं इसको करना छोड़ दिया। अब मेरा डैशबोर्ड is ready.
Ready.
मैं यहाँ पे अप्रैल सेलेक्ट किया, मेरा सिर्फ अप्रैल का शेयर है, दिख रहा है सर।
हम्म।
अगर मान लीजिए मैं सिर्फ ईयर सेलेक्ट करता हूँ कि मुझे दो हज़ार बीस का दिखे, तो मेरा रिपोर्ट दो हज़ार बीस का दिखे, दिख रहा है सर, दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस का, दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बाईस का, तेईस, तेईस का, चौबीस, चौबीस का, ठीक है।
सही है।
और ओवरऑल कर रहा हूँ तो मेरा ओवरऑल दिखे।
हम्म।
अब ये फाइल मैं आप लोगों को भेज रहा हूँ, इस फाइल को आप लोग कीजिए प्रैक्टिस और इस तरह से बनाइए।
ओके।
अब इसमें आ, सारी चीज़ बताएं, पिवट का ही मेन रोल था, चार्ट का मेन रोल था। चार्ट में कुछ खास हमने किया नहीं था, चार्ट इंसर्ट करने के बाद हमने चार्ट की जो डिजाइन्स थे उसमें जाके हमने कर लिया।
वो सिलेक्ट किए थे। हम्म।
ऐसा तो नहीं कि चार्ट में कोई एक्स्ट्रा मैंने कुछ लगाया, सिंपल चीज़ें थी इसके अंदर। क्या बोल रहे हैं सर?
तो ये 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 काफी अच्छा है। इसके लिए एक आध एक दो एग्जाम्पल इसकी और करनी चाहिए- करेंगे हम। कोई मतलब डिफरेंट एक और नया एक एक और नया लेआउट लेके, या मैं आपको एक data भेज देता हूँ, अगर उसमें कर अगर आपको समझ आता तो उसका एक एग्जाम्पल कर लेते हैं।
ठीक है, तो मैं